My YouTube channel this is Dipesh Bhandari. Guys आज हम डिस्कस करेंगे nifty का analysis, banknifty का analysis, आज मार्केट कैसा परफॉर्म किया, कल कैसा परफॉर्म करेगा, आज मैंने जो trade लिया उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड और उसके पीछे का लॉजिक क्या था। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। आज मार्केट ऑलमोस्ट अराउंड 18,420 के आसपास क्लोज हुआ। अब मैं आपको पहले लेकर चलता हूँ पाँच मिनट की कैंडल पर। तो मार्केट ने आज ऑलमोस्ट जब खुली तो बिल्कुल फ्लैट खुली 288 के आसपास। मैं डेली पर एक बार चेक कर लेता हूँ, यहाँ पर कई बार रेट सही नहीं आते। तो ऑलमोस्ट आज हाँ 288 के आसपास मार्केट ने एग्जैक्टली आज ओपनिंग करी। ओपनिंग करने के बाद हम काफ़ी देर से हम एक ही चीज़ डिस्कस कर रहे हैं, 255 और 285, ये मेजर सपोर्ट है nifty के लिए लॉन्ग टर्म अगर इसने लेवल्स को होल्ड करना है। आज मार्केट खुली, इसने होल्ड किया ये लेवल को और उसके बाद ऊपर चलना शुरू कर दिया था। एक तरफा जब एकदम मूव आया और थोड़ी सेलिंग आई, अगेन मूव ऊपर फिर नीचे, तो बेसिकली आज मार्केट एक अप ट्रेंड में आपको देखने को मिल रही थी। हर लेवल पर मार्केट एक लेवल ब्रेक कर रही थी और ऊपर लेवल पर जा रही थी। यहाँ पर ब्रेकआउट आया, अगेन ऊपर गई, यहाँ पर ब्रेकआउट आया, फिर ऊपर गई। ऑलमोस्ट आज क्लोजिंग आई और 420 के आसपास इसकी क्लोजिंग आई। तो हमें अब चेक करना है कि मार्केट कल किस रेंज में खुलती है। मेरा ऐसा मानना है कि एक बार अगर ये 450 का लेवल निकाल देती है, यहाँ पर 15 मिनट या 5 मिनट की क्लोजिंग आती है, तो हमें डेफिनेटली 539 का फर्स्ट टारगेट होगा हमारा और 569 का सेकंड टारगेट होगा। यहाँ पर जो कैंडल हमें बनेगी, लो का हमें एसएल रखना है। डेफिनेटली कल हम प्लान करेंगे 539 और 565 के टारगेट के लिए। अगर मार्केट इसी रेंज में खुलती है फिर कहीं नीचे खुलती है तब हम चेक करेंगे प्राइस एक्शन क्या बन रहा है। अगर कुछ ब्रेकडाउन दिखा रहा है, तीन चार कैंडल बना रहा है, उसके बाद एकदम से ब्रेकडाउन आ रहा है, तब हम एक्सपेक्ट करेंगे ऑलमोस्ट फर्स्ट टारगेट हमारा होगा 325 का और सेकंड टारगेट हमारा 255 का हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब मैं डेली पर आपको एक बार लेकर के चलता हूँ। तो जैसे कि मार्केट अगेन आपको मैंने बताया था ऊपर लेवल पर सेलिंग आएगी, अब ये लेवल होल्ड कर रही है। अगर तीन चार कैंडल यहाँ पर बननी ज़रूरी है, अगर इसे बहुत बड़ा ब्रेकआउट देना है। अब आइदर अगर ऐसे स्पीड से अगर ऊपर जाएगी तो अगेन चांस हो सकते हैं मार्केट के फिर से पुल बैक लेने के। अब मार्केट को दो, दो तीन कैंडल बनानी पड़ेगी, उसके बाद एक ब्रेकआउट देना पड़ेगा जिससे मार्केट एक तरफा ऊपर जाना शुरू कर दे। अब बात करते हैं banknifty की। banknifty ऑलमोस्ट आज 43,346 के आसपास ओपन हुआ था और 413 के आसपास क्लोज हुआ। पाँच मिनट की अगर मैं बात करूं तो आज हमें जो 126 पॉइंट की इसकी गैप अप ओपनिंग मिली, ओपनिंग मिलते सारी banknifty ने गिरना शुरू कर दिया था। नीचे वाले लेवल पर इसने सपोर्ट ली, हमने वीडियो में डिस्कस किया था, अगर आपने चेक नहीं किया आपको मैं ऊपर आइकन दे दूंगा, वहां पर आप चेक कर लेना और लास्ट में भी आपको मिल जाएगी।
अगेन फॉर 91 की हमने बात की थी सपोर्ट है और 110 की इसने सपोर्ट ली और ऊपर चलना शुरू कर दिया था। ऊपर जाने के बाद अगेन ये जो हमारी क्रूशियल सपोर्ट थी 223 की, आपको मैंने अगेन इसमें वीडियो में बताया था, ये जो हमारी सपोर्ट है यहाँ पर एक पुल बैक लेने के पूरे चांस है। यहाँ पर इसने पुल बैक लिया और ऊपर जाना शुरू कर दिया था। अब जो banknifty के लिए मेजर जो एक रेजिस्टेंस मेरे सामने निकल करके आ रही है वो ऑलमोस्ट अराउंड एक तो फर्स्ट रेजिस्टेंस आज का हाई होगा वो भी एक रेजिस्टेंस बड़ी बनेगी। आपको मैं इधर कैंडल पे दिखा देता हूँ। ऑलमोस्ट हम ये लेवल को एक रेजिस्टेंस मान सकते हैं जो है ऑलमोस्ट 449 की और 485 की। ये कंजेशन जोन है, इसके बीच में आप trade मत करना। अगर यहाँ पर कहीं खुलती है हमें चेक करना है किधर ब्रेकआउट दे रही है। इनफैक्ट अगर इधर भी खुलती है हमें इस ब्रेकआउट पे trade नहीं लेना, हमें 485 के ऊपर trade लेना है। यहाँ पर ब्रेकआउट आता है, कोई विक बनाता है बड़ी, तो उसका हम लोग एसएल रखेंगे या 450 का भी एसएल रख सकते हैं। देन हम वन इस टू या वन इस थ्री का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा वो ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास रहेगा विच इज़ 637, और सेकंड टारगेट हमारा 763 का हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ कहीं खुल के ब्रेकडाउन दे देती है 359 के आसपास, तब हम थोड़ा सा बेरिश trade ले सकते हैं। 287 का हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा, उसको अगर हम ट्रेल कर सकते हैं तो 223 का और 91 का 43,091 का हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब मैक्सिमम लोगों ने मेरे को कहा था जो हमने हीरो होंडा का एक trade लिया था, आपने डेफिनेटली लॉस में निकाला होगा, काफ़ी लॉस हुआ होगा आपको। अब मैं आपको अपना दिखाता हूँ उसमें profit और लॉस क्या हुआ था और मैं कहाँ निकल गया था। मैं आपके लिए एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ पेज, ये रिफ्रेश हो गया। अब मैं पोजीशन पे जाता हूँ और व्यू क्लोज पोजीशन, ये रहा हमारा हीरो मोटोकॉर्प का जो trade था। हमने कल जैसे कि डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में 27.73 के आसपास हमने सेल किया था, हमने 26.70 के आसपास इसको कवर भी कर लिया था। देखिए अगर मार्केट में हमें अगर पता लग गया है कि हमारा जो प्रिडिक्शन था वो गलत चला गया है, तब हमें फायर फाइट नहीं करना है, हमें उसी टाइम अपने को जो भी हमने सौदा लिया है उसको एग्जिट करना है। अगर मैं बाय चांस इसको होल्ड कर लेता या फिर अपने इमोशन के साथ बैठ जाता तो ये लास्ट में बंद हुई है 53.5, मेरे को इतना बड़ा लॉस हो जाना था, मतलब 2753 ऑलमोस्ट अराउंड 23 पॉइंट के आसपास मेरे को इसका लॉस पे करना था, 26 पॉइंट्स के आसपास 26 पॉइंट का लॉस मेरे को इसमें बियर करना पड़ना था और मेरा मैक्सिमम कैपिटल ये मतलब खा जाता। हीरो मोटोकॉर्प का trade मैं आपको कैंडल पे भी एक बार समझा देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। हीरो मोटोकॉर्प ये रहा, हमारी प्रोडिक्शन थी जो ये लो इसने ब्रेक किया है यहाँ पर मार ये नीचे आना चाहिए। जो 5 मिनट की अगर मैं आपको लेकर चलूँ, यहाँ पर इतनी स्पीड से इसने नीचे लगाया 27,009 का लेवल, एकदम स्पीड पे लगाने के बाद इसने ऊपर जाना शुरू कर दिया, पुल बैक लिया, अगेन ऊपर जाना लग गया। मैंने आपको कहा था हम ब्रेकडाउन इसीलिए ये trade ले रहे हैं, अगर ये गैप डाउन ओपनिंग होता है तब मैं डेफिनेटली इसको होल्ड करता, अगर ये ऊपर भी चले जाता तो रेजिस्टेंस फेस कर करके नीचे आना इसको पड़ना था। बट हुआ क्या, ये बिल्कुल एट पर खुला। आप चेक कर सकते हो इसकी क्लोजिंग है 2724.85, आज की ओपनिंग है 2724.85, एग्जैक्टली ये जीरो पर ओपन हुआ था।
ऊपर होने साथ ही इसने सपोर्ट एकदम से बना करके ऊपर चलना शुरू कर दिया था। वहां पर मेरे को क्लैरिटी आ गई थी, अब हम इसको होल्ड नहीं कर सकते, हमारी जो प्रेडिक्शन थी वो गलत चली गई थी, तो एकदम से हमें इसमें बाहर आना पड़ना था। 1854 के आसपास हमने Profit बुक किया और हम इस, इसमें बाहर आ गए। नेक्स्ट trade हमारा था फिर nifty का। कभी कभी हम आपके दिन इतने बेकार जाएंगे, आप जो trade लोगे उसमें आपको Loss फेस करना ही पड़ेगा। फिर nifty में भी वही हुआ, ऑलमोस्ट आज 4000 टू 4500 का हमें Loss बियर करना पड़ा। 19,200 का हमने Loss बियर किया और 14,000 का Profit किया। हमने एक स्ट्रैडल बनाया था यहाँ पर उन्नीस एक सौ, और स्ट्रैडल नहीं कह सकते, स्ट्रैंगल कह सकते काइंड ऑफ। उन्नीस एक सौ की कॉल बेच दी और उन्नीस दो सौ की हमने पुट बेच दी थी। जैसा ही मार्केट ने ऊपर जाना ब्रेकआउट दे दिया था उसमें हमने क्लियर कर दी थी। आप देख सकते हो अगर हम क्लियर नहीं करते अगेन यहाँ पर 212 की ये बिक गई और ग्यारह रुपये ये रह गई, which is almost equal to two hundred and twenty three के आसपास। और हमने सेल किस लेवल पे की थी, हमने की थी 90 और 80, मतलब 172 के आसपास हमने सेल की थी और 223 के आसपास ये क्लोज हुई है। तो हमें इसमें भी अच्छा Loss हो जाता अगर हम इसको एंड तक होल्ड करते। लास्ट ईयर हमने एक अगेन 43,500 banknifty का बनाया था, जो कुछ Profit हमें देकर के गया था, 4542 का Profit और 3200 का Loss. So net to net आज मैंने जो भी Loss किया था वो ऑलमोस्ट अराउंड 1000 टू 1500 के आसपास मेरा Loss था। तो गाइज अगर आप टाइम पर निकल सकते हो बाहर तो डेफिनेटली आपको निकलना पड़ेगा अगर आपकी प्रेडिक्शन गलत जाती है। अगर आप अगर हीरो मोटो कप यहाँ पर नीचे खुलता है या फिर मैं, मैं देखता इसको रेजिस्टेंस फेस करिए नीचे गिर जाता, तब डेफिनेटली मैं इसको होल्ड करता और अपने जो प्राइस एक्शन को फॉलो करता और अगेन मैं अपना Profit अच्छा बुक कर सकता था। फिर nifty का भी वही है और banknifty का भी वही है। हमें ये चेक करना है कि ट्रेंड इज your friend. अगर ट्रेंड हमारे साथ चल रहा है तब तो बढ़िया है, अगर ट्रेंड हमारा अगेंस्ट हो गया तो हमें भी उसी टाइम पे अपना माल सिक्योर ऑफ करना है। अगर आप ऐसे ही मेरा पीएनएल हर रोज देखना चाहते हो, do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you and have a.